आज हम स्टार्ट करने वाले हैं वी फार्मेसी के सब्जेक्ट फार्मस्योटेक्स के मॉर्डूल थर्ड के टॉपिक जिसका नाम है इमल्शन्स आइडेंटिफिकेशन टेस्ट एंड मैथर्ड ओफ प्रिपरेशन इमल्शन मैं आपको बता दिया है से पहले बाले लेक्शर वीडियो में कि इमल्शन क्या होते हैं उसके ताइप्स क्या होते हैं अब उसके इडेंटिफिकेशन टेस्ट और मैथर्ड और प्रिपरेशन पढ़ेंगे इस लेक्शर में और यह दोनों ही टॉपिक बहुत ही इंपकलत है आपके एग्जाम पॉइंट आप यह दोनो topics से questions पूछे ही जाते हैं तो इस lecture में मैं आपको identification test क्या होते है और applications क्या होते है immersion के यह बताऊंगी और इसका part two में मैं आपको method of preparation बताऊंगी immersion के ठीक है अब तो start करते है identification test से जैसे कि आपको नाम से समझ आ रहा है identify कर रहा है हम लोग तो क्या identify करेंगे identification test से identification test से हम type of immersion को find करेंगे identify करेंगे कि कौन type का immersion है जैसे आपको मैंने बताया है कि oil in water type का होता है water in oil type का होता immersion basically कौन सा immersion हमने develop किया है कौन सा immersion हमने formulate कौन साiggers उलेट किया है कौन साथ इमल्जिन हमने आम जापको युस आपको तेस्ट को तेस्ट को युस करते है तो युसटी कि आपको थे तेस्ट कौन से आपको देख युथ ज़े थे जी अबसल से Anytime हम इन रहा हए उनल्जिन अ ऑम रहां इन आपको है क्योंकि नहीं है कोई चेंज़ कि आपका अपका इन था प्रणिनियस फेज में यह या फे दिपर्ज मीडियम है यह जदा अपकी क्वएंटिटी में तो अगर आप अपो अगर अपका अपका अपक्नियस था इन दालोगे तो तो वह मिक्स हो जाएगा लेकिंग अगर अगर you can stimulate water in oil type emulsion Here we go. Why do you? Yeah. Oil has been dispersed media ale you know It reacts with water and it looks crack It is the same thing which is then does sound then If you are newer in oil type emulsion you will not see any change You get no differentraments क्रैकिंग दिखने लगेगी, क्योंकि oil और water फिर react करेंगे और फिर आपको cracking दिखने लग जाएगी, क्योंकि क्यों react करेंगे, क्योंकि इसमें क्या है, oil in water type में, अगर आप oil डालोगे, तो water है continuous phase में, जिसके वैसे cracking होगी, और water in oil में, oil है, और आप water डाल रहे हो, तो फिर cracking ह होगी, ठीक है, और अगर water, oil in water type में, water ही डालोगे, तो कोई चेंग नहीं रहेगा, और water in oil type में, अगर oil डालोगे, तो कोई चेंग नहीं रहेगा, क्योंकि continuous phase में, उन ही के similar groups है, ठीक है, so, definition देख सकते हैं, तो एक बार से read करते हैं, कि टेस्ट किया है, so, the addition of water to a water in oil type of emulsion and oil to a oil in water type of emulsion, would crack the emulsion and lead to the separation of the two phases, क्या होगा, अगर हम water कोईड करेंगे, water in oil type of emulsion में, या फिर oil कोईड करेंगे, oil in water type of emulsion में, तो cracking होगी, और separation of phases होगे, जिसके वैसे आपको दिख जाएगा, कि उसकी instability है, वो stable नहीं है, तो आप समझ जाएंगे, कि किस type का emulsion है, water in oil type में, अगर आप water डालेंगे, तो cracking होगी, और oil in water type में, अगर आप oil डालेंगे, तो cracking होगी, water ही डालेंगे, तो cracking होगी, water ही डालेंगे, तो cracking नहीं होगी, कोई चेंज नहीं रहेगा, और इसमें अगर oil ही डालेंगे, तो कोई चेंज नहीं रहेगा, चिक, next आता है हमारा conductivity test, जब हम और ओयbench होता है वह अच्छा conductor नहीं होता है its the non conductor of electricity ठीक है तो when the current is passed to an emulsion connected to a voltage bulb the bulb glows क्या होता है? एक connector को हम लो connect कर देते हैं एक bulb से ठीक है ठीक है? और इस ही में हम तो क्या पास करवाते है? emulsion पास कर वाते हैं ठीक है? अगर वो oil in water type का emulsion रहता है तो water जो होता है वो continuous phase में होता है तो ये bulb जो होता है वो glow कर देता है क्यों glow करता है क्योंकि water जो होता है वो good conductor होता है electricity का ठीक है लेकिन अगर हम water in oil type of emulsion इसमें डालते हैं तो bulb glow नहीं करता है क्योंकि जो oil रहता है इसमें continuous phase में रहता है और oil जो होता है वो good conductor नहीं होता है या फिर बोल सकते हो non-conductor होता है electricity का जिसके वैसे बल्ब ग्लो नहीं होता है तो आप इससे समझ सते हैं कि oil in water type का emulsion है कि water in oil type का emulsion है एक बार आप आप इसको देखिए when current is passed to an emulsion connected to a voltage bulb the bulb glows if it is oil in water type of emulsion since water is a good conductor of electricity when the bulb does not glow it is water in oil type of emulsion because oil is the non-conductor of electricity इसके बाद आप देख सकते हैं अगर oil in that is oil in water type होगा तो current flows water in oil type का होगा तो current do not flows when purified water instead of potable water is used अगर हम purified water use कर रहे हैं तब वो current फ्लो नहीं करता है जब potable water use करते हैं तब ही current flow करता है next test है हमारा fluorosense test what does the test test है हमें? fluorosense देता है जो oil होते हैं वो आपको fluorosense देता हैं और जो water होते हैं आपको fluorosense नहीं देते हैं at the presence of UV light जब हम UV light से treat करते हैं तो जो oil रहता है वो हमें fluorosense देता है और water हमें spotty pigments देता है तो इससे आप समझ जाएंगे कि oil in water type है या water in oil type में और याद रखेगा यह तब देगा जब जो भी एक चीज़ याद रखेगा सब में जो भी phase आपका जो भी phase आपका continuous phase में है तो या फिर dispersion medium है ने यह जापका लूठ बॉल वाटर में OWL एंट तो इसके सदाथ बॉल करा तो रखुए टो रख tो रियेrakt्प्श संहे जो बॉल को लोग जो टेकारगा तो बॉल्प करेगा तो इसके साथ देखिए ओलेक्पाम्ट लॉीरिक्शन तो अगर oil in water type का emulsion होगा तो that will show spotty patterns कुछ spotty type के patterns देंगे लेकिन अगर water in oil type का emulsion होगा तो वो फ्लोरोसंस देगा जिससे आप समझ जाएंगे कि इसमें water in oil type of emulsion है whether you go about it in a filter paper 낙र तेस्ट इसमें क्यों Helena, यूवाटर थाईंटर थाईंटर पीपर शुद सब्स्प्र wildlife लेकित स्प्र मेंगें कि अर सिल्टर थाण वागरिवेर नषिटर यूपर थाईंटर लेग znucky मिलटर थाईंटर होगा जाएंगे अर च्छाभवी जाएंगे ए अगर वो छिए एक वह लुडीी वाटर थाग्यार कियो चिहां ओक तई जलिदी जलिदी येकषिस औरni अगर वेकि दल कि किसी फिल्टर पुर तई जल्डी वाटर ञीता शिवाटर होसा पानी आपड़ी जल्डी गील होजाताइप चोईव भीज लेकिन तेल ज़िरता हे तो भी तेल ज़न सब्फट आपफी अपला।। का बय्मेता उपनी सब्सप्रीग तक्षूर आप का बना है। लेकर तुर्ण भी waktu दोसे में एक्षर तुरन इन होता। इस से भी आ oil in water emulsion should spread out rapidly when dropped on to the filter paper जब drop करेंगे filter paper में in contrast to water in oil type of emulsion will migrate slowly लेकिन water in oil type जो होगा वो धीरे धीरे माइगरेट होगा गीला होगा लास्ट टेस्ट है मारा Cobalt Chloride Test इसमें क्या करेंगे यही filter paper को हम लोगों कोबाल्ट क्लोराइड में सोक कर देंगे जब हमने इसको डूला के रख देंगे उसके बाद इसको गीला इसको सुखाने के लिए रख देंगे जब इसको ड्राय किये तो ब्लू से अगर पिंक कलर हो गया तो इसका मतलब है वो ओल इन वाटर टाइप ऑफ इमोलिशन है तो इससे इंडिकेट हो जाता है कि और इन वाटर टाइप ऑफ इमोल्शन है किस टाइप इमर्शन आजण है, जो अर्डाइप कर सकते हैं कि कि स टाइप का इमर्शन है और इन वाटर टाइप का इमर्शन है जो अपको फॉर Gregory To Wills Walk in a Superhthalувати an 40 In Small Infant taste masking के लिए use होता है ठीक है? Next हमारा Oil in water immersion is convenient means of oral administration of water in soluble liquids जो water in soluble liquids होते हैं उसे हम orally ले सकते हैं अगर हम उसे oil in water type of immersion में convert कर दिये तो ठीक है? oil in water type of immersion में क्यों convert कर रहे हैं? क्योंकि oil का थोड़ा सा amount लेके क्योंकि वो water soluble नहीं है water in soluble drugs है तो हम oil में उसको solubilize करके उसको water के साथ compatible बना के हम उसे ले सकते हैं oral root के थो ठीक है? Next हमारा Oil in water immersion फेसिलिटेट्स दी absorption of water in soluble compounds comparing to their oily solution preparation example vitamins अगर हम oil in water type of immersion बना रहे हैं तो उसके absorption बर जाती है ठीक है? अगर हम water in soluble compounds का अगर हम oil in water इसको water emulsion बना बना रहे हैं जाएं गवर्छाइबन अगर इसके च्टनी तो उसको सुप कर बनाते हैं क्योंकि च्टनी बनाते जाएं चाहँ है तो क्योंकि हमें उसे बनाते हैं क्योंकि हमें उसे डोसी फमें और एजी अभिशेशन करना है लेकि उसे निक्वार्ट इंट मतल雅 मैशनीं मतलय सोड़ियागा, एकल गदल का हैसे का निक्तट मैशनी है, वह निक्あっ बेशनी हित्वाँ और तो निक्ट मैशनी, तो अपक जाएगा उसका उस परीछन वाट इंटम भटर कशनी यPlus ऐगा कंड आपसे, क्पर दिलिवरी शुक्त he परेंटली थू आइवी दे सकते हैं, जगर उसको इमर्शन में गर्ड़े तो, एक्जाम्पल टेक्सोल, नेच्स्ट है मारा, जगर जगर उसको अःप्लिकेशन देखे सकते हैं, और आगे वादे लेक्शर वीडियो, में और अप्लिकेशन को दील करती ही जगूँगी, कि आपको ऐसे समझाते समझाते, आपको और में आप्लिकेशन समझाती रहूंगी, छिए? This was all about today's lecture. I hope आपको ऐसे लेक्चर समझाया होगा. Thank you.